नवस्कात दोस्तों जो स्वयम के लच्छी प्राप्ति के लिए सबसे ज़्यादा समय निकालते हैं वही इस प्रित्ति इस पर्दा की दुनिया में सबसे आगे निकल पाते हैं नवस्कात दोस्तों रधिरादे स्वागत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल गीते कान रासी प्रमें आज हम बात करने चारे हैं सिंघ रासी वालों के सिंग रासेवालों को एक मार्च दिन बुदवार कैसा रोने वाला है उन्हें आने वाले समय में किनकी चुन सापतर रहना हुगा और सिंग रासीवालों को आने वाले समय में वे कौन-कौन से कुसकबरी मिले वाली है तो दोस्तो आई शुड़े में आपको बताएंगे सिंग रासी वालों को पार्क वर जीवन कैसा रहेगा उनका बीनिस प्यापर कैसा चलेगा उनका प्रेम सम्मद कैसा रहेगा और साथी साथ उनका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो, आए शूणा यकाष्यम पुरह अस्पीर बताएंगे, अगर दोस्तो आपकी भी सिंग रासी है, तो इस वीडो को पूरा देखेंगे객 दोस्तो आज बुद्वार है, सुरस्वतिमा करते हैं, कमेंट में दोस्तो जैस सुरस्वतिमा लिक हैं, सुरस्वतिमा आपकी मनुकामना पूरी करें दोस्तो वीडियो को लाइक करें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, तो इसे सस्कार जबू करें और साथी साथ बेल एकन ओल पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेसं मिल सके दोस्तो अब बात करते हैं आज के पंचांगी एक मार्ची तोया तेइस दिन बुद्वार आज की तितिये दस में आज का नचत्र म्रग सरा नचत्र पचे चारा सुकल पचे आज सुर उद्व होगा सुबद 6 बच के 48 मिनट पर और सुर अस्त होगा साम 6 बच के 18 मिनट पर दोस्तो आज का सुब समय है सुबद 10 बच के 40 मिनट से सुबद 11 बच के 37 मिनट तक रहेगा दोस्तो आज आपको सुकर करना चाहते हैं तो आप इसी समय करें आपके लिए सुखो होगा साती आपको वताएं आज का असुप समय है दुपर एक बज़ के 32 मिनट से दुपर दो बज़ के 29 मिनट तक रहेगा दोस्तो आज आपका लखी लंबर 4 और सुबरंगे गुलावी और फ्रोजी दोस्तो अब बात करते हैं आज के रासीपल के बारे में आज का दिन कैसा रहेगा आई के जानते हैं तो दोस्तो सारे ज़क बीमारी से सही होने की काफी संबाबना है और इसके चलते आप सीख गरी खेल खुद में इस्सा ले सकते हैं कोई वैतरिन या नया विचार आपको आर्थिक तोर पर फायदा दिलाएगा नवी यूबगों को इसकुल प्रोजक्ट की बात पर कुछ राय लेने की जरूरत हो सकती है रोमेंस आनन रताई और काफी रोमेंस चक रहेगा आपको याद रखने की जरूरत है कि बगवान उसी की मदद करता है जो खुद अपनी मदद करता है आप अपने जीवन साती के प्यार की मदद से जिंदगी की मुश्कोलों पर आसानी से सामना कर सकते हैं स्वास्त को दुरस्त करने के लिए आज किसी पार्क या जिम में आप जा सकते हैं साथ चाथ दोस्तों आपको बताएं बच्चों के साथ खेलना बहुत अच्चा और सुकुन देने वाला अनुब रहेगा आपके पास आज पैसा भी प्रयाप्त मात्रा में होगा और इसके साथ ही मन में सांती भी होगी बच्चे आपको गरेरो काम का निवटाने में मदद करेंगे आपका संगी आपका बला सोचता है इसलिए कई बार आप पर गुस्ता भी कर वैटता है उनके गुस्तें पर नाराज होने से बैतर यह होगा कि आप उनकी बातों को समझें और समयने की कोसिस करें जरूरी कामों को समय ना देना और फिजूल के कामों पर वक्त जाय करना आज आपके लिए घातक सिद्ध हो सकता है अगर आप अपने जीवन साथे की छोटी छोटी बातों को नजर अंदाज करेंगे तो उन्हें बुरा लग सकता है आज आपके पैसे में इजापर होने की आसार है इसका कारण अतीत में क्या गया निवेस आपके लिए फल्दाई रहेगा साथी साथ आपको बताएं आज खुद को नई रूमेंचक हालात में पाएंगे जो आपको आर्थिक पादा पहुँचाएंगे गरेली जिन्दकी में कुछ तनाव का सामना करना पड़ सकता है आपके एवांदाद और जिन्दा दिल प्यार को जादू करने की तागत है आज सोच समझ कर कदम बढ़ानी की जरूरत है जहां दिल की बजाए दिमाग का ज़्यादा इस्तमाल करना चाहिए कहते हैं कि इस तरियां सुक्र और पुरस मंगल ग्रह के रहने वाले होते हैं लेकिन आज के दिन बिवाई सुक्र और मंगल एक दूसरे में घुल मिल जाएंगे साथी आपको बताएं आज आप आएंगे कि घर के आसपास की लोगों से आपके रिष्टे बनते जा रहे हैं या फिर बिदेश में रहरे आपके दोस्त आपको बहां आने का निमंतर दे सकते हैं या फिर काम के सिलसले में भी आपको बहां बुलाए जा सकता है इस अफसर का आपको फायदा उठाना चाहिए अपने रिष्टे को मजबूत बनाए और साथी अपनी सोच के दायरे को आगे बढ़ाए जीवन साथी के साथ रिष्टे मजबूत होंगे साथी साथ दोस्तों आपको बताए आप किसी चीज को पाने के इच्चा रखते हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्चा है दोसरों के साथ अपने बताप को सामाने बना कर रखें किसी पुरानी होवी को आप अपना समय दे सकते हैं गर में चल रही बिवा संबली समस्या जल्दी स्वल्प हो जाएंगे जीवन साथी के सुवाब के नकारातों पहलिएं पर गौर करने की जरूरत है आज आपको लोटरी और सट्टे वाजी से दूर रहना चाहिए आपको अपने बिवार पर नोकरी में समल कर कार करने की चाहिए बविस्ट को बैतर बनाने के लिए नई कदम उठाएंगे अचानक लाव और हानी की इस्तिती बन सकती है इसलिए जो वी कार करें उसमें साबधानी बरतनी की जरूरत है बाई बैनो पर मित्रों का सेयो आपको कारे चेतर में लाव दिलवा सकता है साथी दोस्तों आपको बताएं आज के दिन भजन और बक्ती की ओर आपका मन आकर सित होगा आपके मन में किसी ब्यक्ती की मदद करने का भाव जागेगा आज आप कई बातों से अपने आपको गराववा मैसुस कर सकते हैं किसी पिरेमी या साथी के लिए सौपिंग करना पड़ सकता है गरस्त जीवन को खुल कर इंजोई करेंगे और जीवन साथी से निकरता बढ़ेगी आपकी आमदनी बढ़ेगी जिससे आपके जमाकोस में ब्रत्री होगी बिवसाई छेतर में नई कामों के सुरुवाद के योग हैं फाइनेंस, सेयर्स, बीवा आदी से संबंदित ग्रक्तियों को अपने कार छेतर में बिसेज द्यान देने की आवस सकता है बकालत कर रहे हैं लोगों को आज किसी क्लाइंट से अच्छा लाफ हो सकता है साथ ही साथ दोस्तों आपको बताएं आर्थिक इस्तिती भी बैतर रहे हैं नईती की संबंदियों के साथ मेल मिलाफ अच्छा रहेगा परवार के साथ मनोरंजन और आमुद प्रमुद की संबंदि कारणों में सुकर्द समय बितीत होगा लाफ पार्टन के साथ मुलाकावत की अवसर बनेंगे पार्टन के साथ बाच्छित कर्च समय उनके भावनाओं पर ध्यान रखें काम के साथ साथ स्वास्ता के द्यान रखना जरूरी है तकान की बज़े से आपको सिर्दरद भी हो सकता है जिन लच्चों को आपने प्राप्त किया है उनकी बज़े से इस्तिरता बनी रहेगी लेकिन इस्तिरता होने का डर्वी आपको रहेगा हर एक बात पर नेंतर करने की कोशिस ना करें, कार छित्र में किसी अधिनस्त कर्मचारी की बज़े से कोई दिक्कत उत्पन हो सकती है, इसलिए सभी गति विद्वों पर आपको नए रखने की जरूरत है, हाला कि आई की इस्तिती बैतर होगी, नौकरी पेसा लोगों को भी अ आवे सकता है, दोस्तों अब बात करते हैं आपकी लव लाइब की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आई की जानते हैं, तो दोस्तों, आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ड रूप से आनन्द लेंगे, यदि आप किसी से प्यार करते हैं, तो आज आप उनसे अप समद मदूर होने की संबावन अधिक पाई जाती है, साथ ही साथ दोस्तों, प्यार मुपत के मावले में दबाब बनाने की कोशिस नहां करें, यदि इस समय आप दोनों के बीच कोई मन मटाव हैं, तो आप उन्हें समझने की कोशिस करें, लेकिन मन मटाव रहने के साथ जल्दवाजी में नाले, जो भी आप उनसे कहें, वह वहती सोच समझ कर ही कहें, और साथी साथ, आप अपने प्रेम जीवन को कोसर रखना चाहते हैं, तो आप किसी तीसरे की बातों को सुनकर, अपने प्रेम जीवन के बारे में, कोई भी राय ना वनाए, वनना इस्तिती बि पर सकती है, इसलिए किसी तरह की स्वास्त समझ समस्य आने पर सही उप्चार करना बेहत आवश्यक है, जिससे समय रहते किसी तरह की अन्होनी को रोका जा सकता है, इसलिए आप अपने खानपान पर ध्यार रखें और रोजाने यूगा बैजाम करते रहें,